जैसा कि आप जानते होंगे कि फेस्टिवल सीज़न की शुरुआत हो चुकी है। कुछ टाइम पहले हमारी नवरात्रि जो है ख़त्म हुई थी, उसके बाद जो है हमारा सबसे बड़ा दिवाली त्यौहार आने वाला है। और इस त्यौहार के सीज़न में आप जानते होंगे कि जो सामानों की बिक्री है वो काफ़ी हद तक बढ़ जाती है। बिक्री हो, ख़रीदारी हो, जो भी हो, वो एकदम से बढ़ जाती है, क्योंकि इस टाइम लोग जो है खुल के जो है ख़रीदारी करते हैं अपने त्योहारों के लिए। तो इसी चीज़ के ऊपर हम चर्चा करेंगे कि किस तरीके से आप भी इस त्यौहार के सीज़न में अपने अगरबत्ती का मार्केटिंग किस तरीके से आप कर सकेंगे और अच्छे से अच्छा जो है आप बिक्री या फिर सेल्स कर पाएंगे। तो उसी के बारे में आज इस वीडियो में हम बात करेंगे। तो हेलो गाइज़, मैं हूं Manish. कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूं कि आप सब अच्छे से होंगे। और टॉपिक में जाने से पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट, अगर आप हमारे channel को सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, क्योंकि अगरबत्ती बिजनेस से रिलेटेड ऐसी कुछ इन्फॉर्मेशन आपको जो है देते रहता हूँ। तो अब हम बात करते हैं अपने टॉपिक के ऊपर। जैसा कि आप जानते होंगे कि फेस्टिवल सीज़न मतलब दिवाली जो है आने वाला है और इस टाइम जो है सेल्स करने का एक सबसे अच्छा समय होता है और सबसे अच्छा जो है माना जाता है सेल्स करने के लिए, क्योंकि इस टाइम जो है दिवाली के टाइम में काफ़ी ज़्यादा जो है चीज़ों की डिमांड बढ़ जाती है, चाहे आपका पूजा से रिलेटेड सामान हो, अगरबत्तियाँ हो या फिर और कुछ चीज़ें हो, और आपका कपड़ा हो या फिर आ, कोई डेकोरेशन, होम डेकोरेशन आइटम हो, ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं जिसकी डिमांड काफ़ी बढ़ जाती है। उसी तरीके से हमारे जो अगरबत्ती बिज़नेस से जुड़े हुए लोग हैं, जो पूजा के सामान से रिलेटेड अपना जो है सेल्स करते हैं, उनके लिए भी ये सबसे अच्छा मौका होता है सेल्स करने के लिए। अब ये मौका क्यों होता है? क्योंकि अभी जो हमारा सबसे बड़ा त्यौहार होता है दिवाली, और इस टाइम जो है हर घर में जो है पूजा की जाती है, आप सब जानते ही होंगे। उसी तरीके से हमारी जो अगरबत्तियाँ होती है वो भी काफ़ी ज़्यादा डिमांड जो है बढ़ जाती है। और उसके साथ साथ इस टाइम जो है कुछ कुछ चीज़ें को हम इम्प्लीमेंट करके किस तरीके से अपना सेल्स जो है कर सकते हैं। तो इस टाइम जो है सेल्स करने का और बेचने का सबसे अच्छा तरीका जो है हो सकता है, और इसे हम किस तरीके से कर सकते हैं उसके बारे में इस वीडियो में जो है बात करेंगे। तो जैसा कि आप जानते होंगे कि कोई भी प्रोडक्ट जो होती है उसकी काफ़ी ज़्यादा जो है डिमांड बढ़ जाती है, और इसी के साथ साथ ये सेल्स करने का सबसे अच्छा मौका होता है और सबसे सही समय ये माना जाता है। तो इसमें कुछ दो तीन तरीके हैं जो जिसको मैं आपको बताना चाहता हूँ, जिसका यूज़ करके आप अच्छे से अच्छा जो है सेल्स कर पाएंगे और अपना ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्ट बेच पाएंगे। तो वो कौन-कौन से तरीके हैं जिससे हम अपना सेल्स बढ़ा सकते हैं। सबसे पहले आप ध्यान दिए होंगे कि अभी जो है स्कीम के थ्रू जो है माल बेचा जाता है। जैसा कि आप जानते ही होंगे कि स्कीम एक ऐसा चीज़ होता है जिससे हम ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्ट जो है बेच पाते हैं, और इसमें कुछ कुछ चीज़ें होती हैं जिसको आपको ध्यान रख के स्कीम बनानी है। और दूसरा चीज़ होता है हमारा ऑफ। जैसा कि आप देखते होंगे अभी बहुत सारी जो है ऑनलाइन वेबसाइटें चल रही हैं, जैसा फ्लिपकार्ट हो गया, अमेज़न हो गया और बहुत सारी चीज़ें हैं। उसमें भी आप देखे होंगे कि वीकली ऑफ या फिर अभी जैसा कि फेस्टिवल सीजन ऑफ और बहुत सारी जो है चलती रहती हैं। उसमें आप देखे होंगे कि sixty percent off, forty percent off, twenty percent off, ऐसा कुछ चीज़ें आप भी अपने सेल्स के ऊपर सेल्स में आप कर सकते हैं। और तीसरा चीज़ होती है कैश डिस्काउंट, जो है आप अपने प्रोडक्ट के ऊपर कुछ दस या बीस परसेंट का जो है डिस्काउंट दे सकते हैं। और उसके बाद कुछ गिफ्ट आइटम्स या फिर आप ऐसा कोई क्वांटिटी आप रखे होंगे उसके ऊपर आपको जो है गिफ्ट दे देनी है। या फिर आप ये ऐसा होता है कि एक हज़ार का आप माल ख़रीदोगे तो ये चीज़ें आपको गिफ्ट में मिलेगी, दो हज़ार का ख़रीदोगे तो ये मिलेगी, ऐसा कुछ चीज़ें आप भी कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं स्कीम के ऊपर कि स्कीम क्या चीज़ होता है। जैसा कि आप जानते होंगे कि इस टाइम जो है स्कीमों का सबसे ज़्यादा यूज़ होता है। और स्कीम ऐसा होता है जैसा कि आप मान के चले कि आपका कोई प्रोडक्ट है तो उस प्रोडक्ट के ऊपर आपको कुछ चीज़ें देनी होती हैं, जैसा कि आप कोई गिफ्ट दे सकते हैं या फिर कोई ऑफ़र दे सकते हैं। तो मान के चलते हैं कि आपका कोई एक दर्जन का पैक है और उसमें आप कोई बॉक्स जो है अगरबत्ती का बॉक्स उसके ऊपर आप स्कीम के थ्रू बेच रहे हैं, तो ये होता है स्कीम। ये एक मैं एग्जांपल के लिए आपको बता रहा हूँ। इसके ऊपर आप बड़ी बड़ी स्कीमें निकाल सकते हैं, जैसा दस हज़ार के ऊपर स्कीम या फिर पाँच हज़ार की खरीदी करने पर स्कीम या फिर बारह दर्जन पे या फिर चौबीस दर्जन पे, ऐसा ऐसा कुछ कुछ चीज़ें होती हैं। तो इस तरीके से आप स्कीमों का यूज़ करके एक अच्छे से अच्छा सेल्स कर पाएंगे और जो ख़रीदने वाला होगा वो आपसे ज़्यादा से ज़्यादा माल जो है ख़रीदेगा। और सेकंड चीज़ होती है हमारा ऑफ़र्स। ऑफ़र अभी जानते हैं कि मान के चलिए जैसा बहुत सारी वेबसाइट अभी चल रही है, फ्लिपकार्ट, अमेज़ोन, अभी भरपूर उसमें ऑफ़र जो है मिल जाते हैं और ऑफ़र की वजह से लोग सबसे ज़्यादा जो है ख़रीदारी करते हैं। उसी उसी तरीके से जो है आप अपने अगरबत्ती के ऊपर भी ऐसा कुछ ऑफ़र लगा के अच्छे से अच्छा सेल्स कर पाएंगे। और उसके लिए आपको कुछ कुछ जो चीज़ें होती हैं वो आपको आपके प्रोडक्ट की प्राइस जो है घटा के आपको परसेंटेज उसमें आपको देना होता है। मान के चलिए आप एक हज़ार का प्रोडक्ट आप किसी को दे रहे हैं तो उसमें दस परसेंट का ऑफ अगर आप करेंगे तो सौ रुपये आपका माइनस होगा। तो कस्टमर सोचेगा कि भाई सौ रुपये का ऑफ मिल रहा है तो इनसे हम ख़रीदारी कर लेते हैं। तो इस तरीके से आप परसेंटेज का छूट कर पाएंगे। और इसको आप आपको ध्यान देना है कि सेल्स के चक्कर में आप ऐसा ना करें कि सबसे ज़्यादा परसेंटेज आप गिरा दें, दस परसेंट बीस परसेंट इतना तक आपका सही रहेगा और इतने इतना स्कीम आपके लिए मतलब इतना ऑफ़र आपके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा। और तीसरा चीज़ होता है ये कैश डिस्काउंट। अभी ये कैश डिस्काउंट क्या होता है, जैसा कि आप जानते होंगे कि कोई भी प्रोडक्ट आप बेचते होंगे तो वो कैश में आपको पैसा मिलता है, मतलब नकदी जिसको बोलते हैं, कैश में आपको पैसा मिलेगा, तो इसको बोलते हैं कैश डिस्काउंट। तो इसके ऊपर क्या होता है कि आप कोई प्रोडक्ट बेचे हो, हज़ार रुपये का आप प्रोडक्ट बेचे हो तो उसमें फाइव परसेंट आप कैश डिस्काउंट दे दिए तो उसका पचास रुपये जो है माइनस हो जाएगा। सौ रुपये देते हो तो सौ रुपये जो है माइनस हो जाएगा। तो इस तरीके से जो है कैश डिस्काउंट चलता है। तो यही कुछ कुछ चीज़ें होती हैं जिसको करके हम सेल्स बढ़ा सकते हैं और ये कोई बड़ी चीज़ नहीं होती है, आपको कुछ ही टाइम करना होगा। जैसे फेस्टिवल अभी दिवाली का टाइम है, अभी नवरात्रि निकली हुई है, तो नवरात्रि ऐसे कुछ कुछ दिनों में आपको ऐसा सेल्स करना पड़ेगा, तभी आप एक अच्छे से अच्छा जो है सेल्स कर पाएंगे। और जो आपसे ख़रीदार होगा वो यही सोचेगा कि भाई ये कुछ कुछ डिस्काउंट देते रहता है, स्कीम लाते रहता है, तो क्यों ना इनसे हम ख़रीदारी करें। और ये सबसे सही मौका होता है क्योंकि इस टाइम डिमांड काफ़ी बनी होती है। तो यही था आज का ये वीडियो। उम्मीद करता हूँ कि ये सेल्स के कुछ तरीके आपको बिल्कुल समझ में आए होंगे और आप अपने बिजनेस में ज़रूर इसे अप्लाई कीजिए और इससे आपकी मार्केटिंग की स्ट्रेटेजी जो है काफ़ी अच्छी बनी रहेगी और लोगों तक आप अच्छे से अच्छा जो है माल जो है बेच पाएंगे और आपका कस्टमर जो है आपके साथ में ही रहेगा। और इसके बाद हम सेल्स करने के कुछ और तरीकों के बारे में बात करेंगे, जैसा सोशल मीडिया के थ्रू आप किस तरीके से बेच सकते हैं, जैसा हमारा व्हाट्सअप हो गया, फेसबुक हो गया, यूट्यूब चैनल हो गए, इसके थ्रू आप किस तरीके से अपना प्रोडक्ट जो है बेच पाएंगे, इसके ऊपर हम जो है आगे वीडियो में बात करेंगे। और उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो। मिलते हैं अगले कुछ नए टॉपिक में नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।